हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आप सबका आज के इस वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे MP board hindi vishist कक्षा 12वीं की पद्य साहित्य से बनने वाले महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर की। पद्य साहित्य से 4 नंबर के प्रश्न आपके पूछे जाएंगे और पद्य साहित्य के हर बार ये प्रश्न आते ही हैं, कंफर्म है कि आना ही है। तो 4 नंबर आपको ये वीडियो आज दिलाने वाला है। 4 अंक आपके आज कंप्लीट होने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखना ताकि आपके 4 नंबर कंप्लीट हो जाएं। सबसे पहला प्रश्न हम ले रहे हैं इसमें, सबसे पहला प्रश्न है भारतेंदु युगीन काव्य की 4 विशेषताएं लिखिए। ये प्रश्न 2015-16 में पूछा गया है, 2015 में पूछा गया है और 16 में पूछा गया है, इसलिए ये प्रश्न इस बार भी पूछे जाने की संभावना है। भारतेंदु युगीन काव्यों की 4 विशेषताएं लिखना है। तो इसमें सबसे पहली विशेषता इसमें लिखी है राष्ट्रीयता की भावना। जो भारतेंदु युगीन काव्य था उसमें राष्ट्रीयता की भावना परिलक्षित होती है। तो इसमें लिखना है आपको, इस युग के कवियों ने देश प्रेम की रचनाओं के माध्यम से जनमानस में राष्ट्रीय भावना का बीजारोपण किया है। ठीक है, तो ये आप लिख लीजिए, पहला पॉइंट है। उसके बाद दूसरा है हास्य व्यंग्य। हास्य व्यंग्य भारतेंदु युगीन काव्य की भी विशेषता है। तो हास्य व्यंग्य शैली को माध्यम बनाकर पश्चिमी सभ्यता, विदेशी शासन तथा सामाजिक अंधविश्वासों पर करारे व्यंग्य प्रहार इस युग के कवियों ने किए हैं। ठीक है, हास्य व्यंग्य के माध्यम से। और उसके बाद चौथा, वो तीसरा पॉइंट इसमें हम देख रहे हैं, हमें 4 विशेषताएं लिखनी है तो हम तीसरा पॉइंट इसमें देख रहे हैं। तीसरा पॉइंट है अंग्रेजी शिक्षा का विरोध। अंग्रेजी शिक्षा का विरोध भारतीय युगीन कवियों ने किया है। भारतीय युगीन कवियों ने अंग्रेजी शिक्षा के प्रचार प्रसार के प्रति अपना विरोध कविताओं में प्रकट किया है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है विभिन्न काव्य रूपों का प्रयोग। विभिन्न काव्य रूपों का प्रयोग इस काल में काव्य के विविध रूप दिखाई देते हैं, जैसे मुक्तक काव्य, प्रबंध काव्य। आप जानते हैं मुक्तक काव्य क्या होता है और प्रबंध काव्य क्या होता है। ठीक है, उसके बाद पांचवी विशेषता, चूंकि आपको 4 ही लिखनी है, मैंने इसमें 5 इसलिए लिखी है, जो आपको अच्छी लगे उसको याद कर लीजिए। ठीक है, पांचवी है सामाजिक चेतना का विकास। सामाजिक चेतना का विकास इस काल का काव्य सामाजिक चेतना का काव्य है। इस युग ने, इस युग के कवियों ने समाज में व्याप्त अंधविश्वासों एवं रूढ़ियों को दूर करने हेतु कविताएं लिखी हैं। अंधविश्वासों और रूढ़ियों को दूर करने के लिए कविताएं लिखी हैं। उसके बाद आगे देखते हैं, चलिए आगे देखते हैं प्रश्न नंबर 2। प्रश्न क्रमांक 2 बोल रहा है भारतीय, भारतेंदु युगीन 4 कवि और उनकी रचनाएं लिखिए। ऐसे क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं, तो इसको मैं आपको एक ट्रिक भी बताऊंगा जिसके माध्यम से आप इसको याद रख सकते हैं। तो भारतेंदु युगीन कवियों की ट्रिक याद, याद करने की ट्रिक है, भज प्रताप अंबिका, ठीक है, भज प्रताप अंबिका, ये आपको याद कर लेना है, ऐसे दो तीन बार आप दोहराओगे तो याद हो जाएगा। तो भारतेंदु युगीन जो कवि हैं उनको याद करने की ट्रिक है भज प्रताप अंबिका। तो भा, भा से क्या हो गया? भारतेंदु हरिश्चंद्र, जा से हो गया जगमोहन सिंह, प्रताप से हो गया प्रताप नारायण मिश्र और अंबिका से हो गया अंबिका दत्त व्यास, ठीक है। इन्हीं चारों को आपको याद कर लेना है, भारतेंदु युगीन कवि हैं और इनकी ये रचनाएं आपको याद कर लेनी है, ठीक है, रचनाएं आपको याद करनी है इनकी, ठीक है। तो उसके बाद प्रश्न तीसरा है, प्रश्न तीसरे में हम देखते हैं छायावादी काव्य की चार विशेषताएं लिखिए। छायावादी काव्य की हमें चार विशेषताएं लिखनी है। पहली विशेषता है व्यक्तिवाद की प्रधानता। छायावादी काव्य में व्यक्तिवाद की प्रधानता है। छायावाद में व्यक्तिगत भावनाओं की प्रधानता है। वहाँ कभी अपने सुख दुख का, हर्ष शोक का, हर्ष शोक को वाणी ही प्रदान करके खुद को अभिव्यक्त करता है। उसके बाद दूसरी ये विशेषता है छायावाद की श्रृंगार भावना, ठीक है। छायावादी काव्य मुख्यतः श्रृंगारी काव्य है, किंतु उसका श्रृंगार अतीन्द्रिय सूक्ष्म श्रृंगार है। हम्म, हम्म, उसके बाद आगे है, आगे इसमें है छायावाद श्रृंगार उपभोग की वस्तु नहीं है, अपितु कौतूहल और विस्मय का विषय है। ये आपकी हिंदी विशिष्ट की जो बुक है उसी में से लिखे हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट को छाँट छाँट के लिखा है, आप इनको ही याद करिए क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसके बाद प्रकृति का मानवीकरण, प्रकृति का मानवीकरण से प्रकृति में ये पॉइंट भी आप कीजिए, प्रकृति पर मानव व्यक्ति का व्यक्तित्व का आरोप छायावाद की प्रमुख विशेषता है। छायावादी कवियों ने प्रकृति को अनेक रूपों में देखा है। कहीं उसने प्रकृति को नारी के रूप में देखकर उसके सूक्ष्म सौंदर्य का चित्रण किया है। तीन विशेषता हमने देख ली है छायावाद की। चौथी विशेषता हम देखेंगे, देखिए चौथी विशेषता है नारी के प्रति नवीन भावना। छायावादी कवियों की नारी के प्रति नवीन भावना थी। छायावाद में श्रृंगार और सौंदर्य का संबंध मुख्यतः नारी से है। रीतिकालीन नारी की तरह छायावादी नारी केवल प्रेम पूर्ति का साधन मात्र ही नहीं है, वह इस पार्थिव जगत की स्थूल नारी न होकर भाव जगत की सुकुमार देवी है। ये बहुत ही अच्छा वाक्य लिखा है। उसके बाद प्रश्न क्रमांक चार देखते हैं, प्रश्न चौ-, चौथा देखते हैं। इसमें प्रमुख चार छायावादी कवि लिखिए, उनकी रचना लिखिए। इसको भी मैं आपको याद करने की ट्रिक बताता हूँ, छायावादी कवियों को कैसे याद रखना है। इसको सिंपल से आपको याद, याद कैसे रखना है इसकी मैं ट्रिक बताता हूँ। इसकी ट्रिक है पंत प्रसाद निराला और महादेवी वर्मा, ऐसे ही आपको याद रखना है, पंत प्रसाद निराला। तो इस तरह से आप पंत से हो जाएगा सुमित्रानंदन पंत, प्रसाद से हो जाएगा जयशंकर प्रसाद, निराला से होगा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और महादेवी वर्मा आपको याद रखना है। ये चार कवि हैं छायावादी का काव्य के और इनकी रचनाएं आपको याद रखनी है, ठीक है। उसके बाद प्रश्न पाँच देख लेते हैं। प्रश्न पाँच में है हाँ, प्रश्न पाँच है, प्रगतिवाद की चार विशेषताएं लिखिए। प्रगतिवाद की चार विशेषताएं हमें इसमें लिखनी है। तो ये क्वेश्चन भी देखो 2009, 11, 13, 17, 19 कई बार पूछा गया है, इस बार पूछे जाने की 100% संभावना है इसकी। तो ये क्वेश्चन को आपको 100% कर लेना है, ठीक है। 100% मतलब पूरा 100% आपको करना ही है इसको याद। शोषकों के प्रति विद्रोह और शोषितों से सहानुभूति, ये प्रगतिवाद की प्रमुख विशेषता है, पहली विशेषता है। प्रगतिवाद कवियों ने किसानों मजदूरों पर किए जाने वाले पूंजीपतियों के अत्याचार को प्रति अपना विद्रोह व्यक्त किया है, ठीक है, ये इसको याद रखिए। दूसरा है आर्थिक व सामाजिक समानता पर बल। इस युग के कवियों ने आर्थिक व सामाजिक समानता पर बल देते हुए निम्न वर्ग और तथा उच्च वर्ग के अंतर को समाप्त करने पर बल दिया है। उसके बाद हाँ, उसके बाद प्रगतिवाद की तीसरी विशेषता है नारी के प्रति विरुद्ध मुक्ति का स्वर, ठीक है। प्रगतिवादी कवियों ने नारी को उपभोग की वस्तु नहीं समझा है, वरन उसके सम्मानजनक, वरन उसे सम्मानजनक स्थान दिया है। ईश्वर के प्रति आस्था, अनास्था, आस्था नहीं लिखा है, अनास्था है, ठीक है। जो प्रगतिवादी कवि थे वो ईश्वर के प्रति अनास्था रखते थे, वे ईश्वरीय शक्ति की तुलना में मानवीय शक्ति को अधिक महत्व देते थे, ठीक है, इसको आप याद रखिए। उसके बाद हम छठवां क्वेश्चन ले रहे हैं, प्रगतिवादी कवि और उनकी रचना लिखो। ये क्वेश्चन करने ही है आपको। ये कुल हमने आठ क्वेश्चन इसमें लिए हैं, बहुत ही मेहनत करके लिखे हैं ये। इसको आप लाइक ज़रूर करिए वीडियो को, क्योंकि ये सब लिखने में और सिंपल सिंपल ढूंढने में कई मेहनत लग जाती है, तो इसको आप याद रखिए। और ये वाला क्वेश्चन भी देखिए, छठवां क्वेश्चन है, प्रगतिवादी कवि और उनकी रचना लिखो। प्रगतिवादी कवि कौन कौन से हैं? यह है नागार्जुन, केदारनाथ अग्रवाल, शिवमंगल सिंह सुमन और त्रिलोचन, ठीक है। तो इसको भी आपको याद रखना है और इनकी रचनाएं भी आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सात देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सात में है, प्रश्न क्रमांक सात है, क्वेश्चन नंबर सात है प्रयोगवाद। यहाँ पर प्रगतिवाद नहीं है, यहाँ पर प्रयोगवाद की चार विशेषता लिखना है और चार कवियों के नाम उनके दोनों दो दो रचनाओं सहित लिखना है। तो इनकी हम रचना देख लेते हैं प्रयोगवाद की। देखिए यहाँ पर नवीन उपमानों का प्रयोग पहली विशेषता है। इसका डिटेल आप खुद देखते जाइए और वो वीडियो पॉज करके लिखते जाइए, ठीक है। उसके बाद प्रगतिवाद की दूसरी विशेषता है, प्रगति नहीं सॉरी प्रयोगवाद है यहाँ पर। प्रयोगवाद की दूसरी विशेषता है प्रेम भावना को खुला चित्रण, ठीक है, इसको आप याद रखिए। तीसरा है बुद्धिवाद की प्रधानता, बुद्धिवाद की प्रधानता। चौथा है मुक्त छंदों का प्रयोग। पांचवा है व्यंग की प्रधानता, इसको आप देख लीजिए, ये हो गए। और उसके बाद प्रयोगवादी कवि याद करने की भी मैंने ट्रिक बनाई है, तो इसको आप देखिए। यहाँ पर प्रयोगवादी कवि कैसे याद करेंगे हम, यहाँ पर करेंगे हम अमनगिरी, ठीक है, कोई नाम है उसका नाम है क्या, अमनगिरी, तो आप याद रख सकते हैं अमनगिरी। अमनगिरी में आ से हो जाएगा अज्ञेय, माँ से हो जाएगा मुक्तिबोध, ना से हो जाएगा नरेश मेहता और गिरी से हो जाएगा गिरिजा कुमार माथुर, ठीक है। ये चार का पांच कवि हैं, इनको आप याद रख सकते हैं। जिसमें हमने धर्मी भारती को नहीं लिया है, ठीक है। तो चार का भी आप याद रखना है क्योंकि चार ही नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो चार से ज़्यादा तो पूछे नहीं जाएंगे, तो इसको आप याद रखना है। उसके बाद क्वेश्चन आठवां है, ठीक है, आठवां क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, इसको आप रख-, याद रखिए। नई कविता की प्रमुख विशेषताओं, चार कवियों के नाम लिखिए। इसको आप देख लीजिए, वीडियो लंबा हो चुका है इसलिए हमने इसको आप खुद ही देख लीजिए और इसको पढ़ लीजिए आप, ठीक है। तो इसको आप याद रखिए। यहाँ पर हमारे सभी क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। तो पद्य खंड के इतने क्वेश्चन आप करके जाइए, सौ प्रतिशत एग्जाम में पूछे जाएंगे। और इसी प्रकार के हम और वीडियो बनाएंगे हिंदी से रिलेटेड और किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.